भगवान श्री हरि विष्णु ने धर्म की रक्षा हेतु हर काल में अवतार लिया। वैसे तो भगवान विष्णु ने अनेक अवतार हुए, लेकिन दस अवतार ऐसे हैं जो प्रमुख रूप से स्थान पाते हैं। आज हम आपको भगवान विष्णु के पांचवें अवतार वामन अवतार के बारे में बताने जा रहे हैं। इसमें भगवान विष्णु ब्राह्मण बालक के रूप में धरती पर आए थे। आइए अब विस्तार से जानते हैं कि क्यों लिया था वामन अवतार भगवान विष्णु ने। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो शेयर और लाइक कर दीजिएगा। सतयुग में प्रहलाद के पौत्र दैत्यराज बलि बेहद बलवान और ताकतवर था। ताकतवर और बलवान होने के साथ साथ वह दानी भी था। उसके राज्य से कोई भी खाली हाथ नहीं जाता था। उनके गुरु शुक्राचार्य उनका मार्गदर्शन करते थे। दैत्यराज बलि ने स्वर्ग पर कब्जा कर लिया था, लेकिन गुरु शुक्राचार्य ने उन्हें बताया कि स्वर्ग का राजा वही बन सकता है जिसने सौ यज्ञ किए होंगे। गुरु शुक्राचार्य के कहने पर दैत्यराज बलि ने महान यज्ञ करने के लिए चल पड़े। यह सब देखकर सभी देवी देवता विचलित हो गए और इस विपत्ति से बचने के लिए भगवान विष्णु की शरण में गए और प्रार्थना करने लगे। तब भगवान विष्णु ने कहा कि मैं स्वयं देव माता अदिति के गर्भ से उत्पन्न होकर तुम्हें स्वर्ग का राज्य दिलाऊंगा। कुछ समय के पश्चात भगवान विष्णु ने वामन अवतार लिया। इधर दैत्यराज बलि के यज्ञ करने में व्यस्त था। तब भगवान विष्णु वामन अवतार में बलि के यज्ञशाला में आ गए और दान मांगने लगे। दैत्यराज बलि दानी था तो उसने दान देने से मना नहीं किया। दैत्यराज ने पूछा कि हे ब्राह्मण बालक, क्या चाहिए तुम्हें? वामन ब्राह्मण बोले कि बस तीन पग धरती दान में चाहिए मुझे। दैत्यराज बलि के गुरु शुक्राचार्य भगवान की इस लीला को समझ गए कि अवश्य ही वे कोई छल कर रहे हैं और उन्होंने दैत्यराज बलि को दान देने से मना कर दिया। लेकिन बलि ने फिर भगवान वामन को तीन पग धरती दान देने का संकल्प ले लिया। वामन अवतार में ब्राह्मण बहुत ही छोटे कद के थे, परंतु जैसे ही बलि ने दान देने के लिए कहा तो भगवान वामन ने विशाल रूप धारण कर लिया। एक पग में धरती तथा दूसरे पग में आकाश स्वर्गलोक नाप लिया। अब तीसरा पग रखने के लिए कोई स्थान नहीं बचा तो दैत्यराज बलि ने भगवान वामन को अपने सिर पर पग रखने को कहा। दैत्यराज बलि के सिर पर पग रखने से वह सुतल लोक में पहुंच गया। दैत्यराज बलि की दानवीरता देखकर भगवान विष्णु ने उसे सुतल लोक का राजा बना दिया। इस प्रकार देवताओं को स्वर्गलोक वापस मिला और वामन अवतार का कार्य पूरा हो गया।